सभी साथियों को नमस्कार। हरियाणा एजुकेशन डिपार्टमेंट की ओर से एक लेटर जारी किया गया है, जिसमें सभी स्टूडेंट्स की अटेंडेंस 10 बजे से पहले पहले एमआईएस पोर्टल पर लगाई जानी है। तो आज इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि स्टूडेंट्स की ऑनलाइन अटेंडेंस कैसे लगानी है। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि समय समय पर ऐसी टेक्निकल जानकारी आपको मिलती रहे। स्टूडेंट्स की ऑनलाइन अटेंडेंस के लिए टीचर्स को अपनी personal M I S I D से साइन इन करना पड़ेगा। उसके लिए सबसे पहले आप M I S portal open करिए और टीचर्स अपनी पर्सनल आईडी से साइन इन करें। उसके बाद आपको ये स्क्रीन दिखाई देगी। तो यहाँ लेफ़्ट में जो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ दिखाई दे रहा है स्टूडेंट मैनेजमेंट। यहाँ क्लिक करने के बाद जब इसको ऊपर लेकर जाएंगे तो सबसे नीचे दिखाई दे रहा है स्टूडेंट अटेंडेंस, यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको ये स्क्रीन दिखाई देगी। तो किस क्लास की लगानी है उस क्लास को सिलेक्ट करेंगे, उसका सेक्शन कौन सा है और किस डेट की अटेंडेंस हमने लगानी है, तो वो डेट सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद प्रोसीड। प्रोसीड करने के बाद आपको जो आपकी क्लास में स्टूडेंट्स हैं वो दिखाई देंगे। उसके बाद यहाँ जब राइट साइड करेंगे तो यहाँ पर दिखाई देगा बच्चा जिस तरह पहले आंचल है, ये क्या प्रेजेंट है, ऑन लीव है या एब्सेंट है। तो जो डिफ-, जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग होती है अटेंडेंस की वो प्रेजेंट रहती है। अगर बच्चा लीव पे है या एब्सेंट है तो केवल उसी को मार्क करना है। मान लीजिए अनुराग है, ये छुट्टी पर है तो एब्सेंट लगा दिया, या एप्लीकेशन दे रखी है तो ऑन लीव कर दिया। उसके बाद यूं ही बच्चों को हम देखते रहेंगे, जो बच्चा ऑन लीव है या एब्सेंट है उसको हम मार्क कर देंगे। और नीचे जब स्क्रॉल करेंगे तो I hereby confirm that the above mark attendance is accurate, कि जो हमने ऊपर अटेंडेंस लगाई है वो एक्यूरेट है, और फिर कंफर्म कर देंगे। यहाँ दिखाई दिया प्रेजेंट स्टूडेंट्स थर्टीन, लीव पर एक है और एब्सेंट एक है, तो कंफर्म कर देंगे। इसी तरह से सभी क्लास टीचर्स अपनी अपनी क्लास की अटेंडेंस एमआईएस पर लगा सकते हैं। उसके बाद अगर हमने किसी भी क्लास की अटेंडेंस अगर देखनी है तो उसके लिए क्या करेंगे, व्यू डिटेल, जहाँ पे ये अटेंडेंस आई हुई है, class first total student seventeen, present student fifteen और एक एब्सेंट है और एक ऑन लीव पर है। तो ये है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर अप्रैल की है। तो व्यू डिटेल करेंगे तो यहाँ पर अटेंडेंस शो हो जाएंगे, कौन सा बच्चा एब्सेंट है और कौन प्रेजेंट है।
किसी भी डेट की अगर हमने अटेंडेंस, पिछली अटेंडेंस देखनी है तो यहाँ से उस क्लास की अटेंडेंस देख सकते हैं। सभी बच्चों के नाम के सामने उनकी अटेंडेंस आ जाएगी, present only, present present present, इस तरह से। तो आशा है कि आपको इस वीडियो से हेल्प मिली होगी और सुनिश्चित करें कि 10 बजे से पहले पहले सभी बच्चों की अटेंडेंस एमआईएस पर लगा दें। धन्यवाद।